श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, जय हो भोलेनाथ, हर हर महादेव। दोस्तों, इससे पहले की वीडियोस में मैंने पशुपतिनाथ के व्रत में सुबह और शाम को हमें पूजा के लिए किस किस सामग्री की ज़रूरत पड़ती है तो वो पूजा थालियाँ शेयर की हैं और सुबह हमें किस प्रकार से पूजा करनी है ये वीडियो भी मैंने शेयर कर रखी है। और आज की वीडियो में मैं शाम को हमें किस तरह से पूजा करनी है वो विधि बताने वाली हूँ। तो देखिए, सुबह जो हम थाली लगाते हैं पूजा के लिए उसमें ही इतनी सामग्री होनी चाहिए कि वो शाम की पूजा में भी काम आ सके। और सुबह जब हम मंदिर से पूजन करके आते हैं तो वो थाली हमें ढककर रख देनी चाहिए। और पशुपतिनाथ के व्रत में शाम के समय ये जो पूजन होता है वो प्रदोष काल के समय किया जाता है। प्रदोष काल का जो समय है वो सूर्यास्त से 35-40 मिनट पहले का और सूर्यास्त से 35-40 मिनट बाद तक रहता है। तो भोलेनाथ की जो पूजा है, भोलेनाथ का जो पूजन करने का विधान है वो प्रदोष काल में अत्यंत उत्तम माना जाता है। तो देखिए, शाम की पूजा में ये जो भोग प्रसाद है ये हमें घर से ही बनाकर ले जाना चाहिए और उतना ही प्रसाद बनाना चाहिए जिसके तीन हिस्से हो सकें, एक्स्ट्रा नहीं बनाना चाहिए। तो अगर आप फलाहारी व्रत रखते हैं तो कुट्टू के आटे का या सिंघाड़े के आटे का हलवा बना सकते हैं, मेवे मखाने की खीर, साबूदाने की खीर या सामक के चावल की खीर बना सकते हैं। और लेकिन अगर आप अन्न खा लेते हैं तो आप बेसन का, सूजी का हलवा बना सकते हैं या गेहूं के आटे का आप कुछ भी मीठा बना सकते हैं, चूरमा, पंजीरी, पुए या चावल की खीर, जो भी आप बनाना चाहें वो बना सकते हैं। और इस प्रकार से देखिए, जो थाली हम सुबह लेकर गए थे मंदिर में पूजा के लिए, उसी में हमें हलवा रख लेना है। देखिए, इस तरह से आप देख सकते हैं मैंने दोने में हलवा भर कर रख लिया है। और अगर आपको कोई सामग्री सुबह नहीं मिल पाई है पूजन के लिए, शाम को वो उपलब्ध हो गई है तो आप थाली में लगा सकते हैं। और यहाँ आटे के दिए लिए हैं मैंने, इस प्रकार से छः दिए लेने हैं। आप आटे के भी ले सकते हैं और मिट्टी के भी दिए लिए जा सकते हैं। और दिए और हलवे के साथ साथ आप दोने और डिवाइड करने के लिए भोग को चम्मच भी घर से ज़रूर ले जाएं, क्योंकि ये जो प्रसाद है ये हमें घर से अलग-अलग नहीं करना है, तीन हिस्से घर में नहीं करने हैं, वहीं मंदिर में जाकर इसके तीन हिस्से किए जाते हैं। और साथ में पंचामृत और अभिषेक के लिए जल भी ले जाएं। अगर उस मंदिर में अनुमति है आपको अभिषेक की तो आप अभिषेक कर दें, वरना आप छींटे देकर जल के और पंचामृत के पूजन कर सकते हैं। और इस तरह से देखिए, शिवलिंग के पीछे की साइड यानी दक्षिण दिशा में आप आसन लगा लीजिए और आप कुछ इस प्रकार से बैठेंगे कि आपका जो मुख है वो उत्तर दिशा की ओर होगा। तो इस तरह से बैठ के आपको पूजन करना है। और यहाँ ये देखिए विष्णु शिवलिंग है, तो यहाँ पर मैं खड़े होकर पूजन करूँगी, क्योंकि विष्णु शिवलिंग का पूजन खड़े होकर किया जाता है और जो शक्ति शिवलिंग होता है उसका पूजन हमें बैठकर करना चाहिए।
तो इस प्रकार से थोड़ी सी साफ सफाई करने के बाद मन में बाबा का ध्यान करते हुए, उनका स्मरण करते हुए हम ये पूजन कर लेंगे। और अगर आप जिस मंदिर में जा रहे हैं वहाँ अनुमति है अभिषेक की, तो आप दोबारा शाम के समय भी अभिषेक श्रृंगार उनका कर सकते हैं। और देखिए होता क्या है, कई मंदिरों में शाम के समय बाबा का श्रृंगार हो जाता है तो वहाँ अनुमति नहीं होती है। तब आप ऐसे में शाम के समय जल के और पंचामृत के छींटे देकर बाबा का पूजन कर सकते हैं। और जितने समय भी आप पूजन करें, मन में सिर्फ बाबा का ध्यान रखें और मंत्रोच्चारण करते रहें, जैसे ओम नमः शिवाय नमः शिवाय, जय हो भोलेनाथ जय हो भोलेनाथ या श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, इस प्रकार से मन में मंत्रोच्चारण करते रहें आप। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं, अभिषेक के बाद आपको ये जल का लोटा खाली घर पर नहीं ले जाना है, इसमें आप जलाधारी से जल जरूर भर लें और ये बहुत ही प्रभावशाली जल होता है। तो इस प्रकार से देखिए हमें अभिषेक करने के बाद बाबा का श्रृंगार कर लेना है। और श्रृंगार में हमें बाबा को क्या-क्या अर्पित करना चाहिए, तो वो सारी चीज़ें मैंने डिटेल से अपने पहले के वीडियो में डाल रखी हैं, जिसमें मैंने सुबह की पूजा विधि शेयर की है। तो आप चैनल पर जाकर सुबह की पूजा विधि देख सकते हो। और इस वीडियो में मैं शाम की पूजा विधि शेयर कर रही हूँ, तो वीडियो बहुत लंबा ना हो जाए इसलिए ये चीज़ें सभी मैं शॉर्ट में दिखा रही हूँ। तो देखिए पशुपतिनाथ के पांच व्रत रखे जाते हैं, छठवें व्रत का विधान नहीं है। और पांचों व्रतों में हमें एक ही शिवालय में जाकर पूजन करना होता है। और अगर स्त्रियां इस व्रत को रह रही हैं और बीच में उनके पीरियड्स आ जाते हैं तो देखिए वो व्रत आपको छोड़ना नहीं है, व्रत आप रहेंगे लेकिन आप पूजन श्रृंगार नहीं करेंगे बाबा का। और वो जो सोमवार होगा वो आपके पांच व्रतों में नहीं गिना जाएगा, उसे काउंट नहीं किया जाएगा। और पशुपतिनाथ के व्रत का जो उद्यापन है वो हमें पांचवें सोमवार में ही शाम के समय कर देना होता है। इसके उद्यापन में कुछ ज़्यादा नहीं होता है। इसकी वीडियो भी मैं आने वाले वीडियोस में डालने वाली हूँ, तो इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो इस प्रकार से देखिए पूजन अभिषेक करने के बाद हम जो घर से छः दिए लाए हैं उन्हें आसन देते हुए हम इस तरह से रख लेंगे। आप फूलों का, अक्षत का, किसी का भी आसन दे दें, लेकिन खाली दिए डायरेक्ट ज़मीन पर ना रखें। और ये जो छठवां दिया है इसे आप थोड़ा दूरी पर रख लें, क्योंकि होता क्या है गलती से हम ये छठवां दिया भी जला देते हैं। तो आप इसे पांचों दियों से थोड़ा अलग रखें, लेकिन आपको थाली में से दिया मंदिर में उतारना ज़रूर है, ये नहीं आप उसे थाली में ही रखा रहने दें। तो इस प्रकार से देखिए दिए रखने के बाद सबसे पहले हमें ये जो हम भोग बनाकर लाए हैं घर से उसके पार्ट्स कर लेने हैं। आप बराबर बराबर तीन पार्ट्स करिए, तीनों हिस्से बराबर होने चाहिए। और दो में आप बेलपत्र रख दीजिए, एक में बेलपत्र ना रखें। और इसके बाद जो दीपक हैं पांचों उन्हें हम प्रज्वलित कर लेंगे। और छठवां दिया थोड़ा सा अलग है इसलिए हमें ध्यान रहेगा, जलाने की गलती हमसे नहीं होगी। और इस प्रकार से दिए प्रज्वलित करने के बाद ये जो दो बेलपत्र वाले भोग हैं इन्हें हमें बाबा से टच करना है।
बाबा को समर्पित कर देंगे ये हम दोनों भाग। और ये जो एक भाग हमने उतार कर रखा है इसे हम वापस अपनी थाली में रख लेंगे और जो व्रत रखता है उसे शाम के समय यही खाना होता है और सबसे पहले इसको खाकर ही कुछ खाया जाता है। तो देखिए इस प्रकार से हम धूप, दीप और कपूर आरती कर लेंगे बाबा की प्रेम पूर्वक मन में बाबा का ध्यान करते हुए और इस दृढ़ निश्चय के साथ कि बाबा हमारी मनोकामना जरूर पूरी करेंगे। तो देखिए इस प्रकार से आरती संपन्न होने के बाद आप कुछ सिक्के दक्षिणा के लिए ज़रूर निकाल दें। वैसे तो आप कोशिश ये करें कि मंदिर का आप कुछ भी यूज़ ना करें, लेकिन अगर पानी कम पड़ जाता है या पानी यूज़ करना पड़ा आपको मंदिर का कुछ भी यूज़ करना पड़ा तो इस दक्षिणा से उसकी पूर्ति हो जाएगी। और ये जो छठवां दिया है इसे आप वापस अपनी थाली में रख लें और अपने घर के मुख्य द्वार के दाहिने हाथ के साइड में फूलों का या चावलों का आसन देकर प्रज्वलित करके इस दीपक को हम रख देंगे। तो इस प्रकार से पशुपतिनाथ के व्रत की शाम की पूजा विधि हमारी संपन्न हो जाती है। और मुझे पूरी उम्मीद है वीडियो आप सभी को ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक शेयर करें और व्रत से रिलेटेड और कोई क्वेश्चंस है अगर आपके मन में तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। ओम नमः शिवाय।